Hello all, welcome back to my YouTube channel guys. आज हम लोग एक क्वेश्चन के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। कमेंट सेक्शन में मेरे से एक यूजर ने पूछा था कि जो main method होता है उसमें जो पैरामीटर होता है, स्ट्रिंग का जो एरे पैरामीटर होता है वो हमेशा स्ट्रिंग ही क्यों होता है, स्ट्रिंग का एरे ही क्यों होता है और कुछ क्यों नहीं होता है। अब गाइस मैक्सिमम लोग जो इसका आंसर करेंगे बोलेंगे कि जेवीएम जो है public static void main prototype को ही समझता है, इसलिए यहाँ पे स्ट्रिंग एरे का पैरामीटर होता है क्योंकि ये भी प्रोटोटाइप में कंसीडर किया जाता है। बट मैंने मान लिया कि जेवीएम समझता है, जेवीएम इतने ही चीज़ को समझता है, इसी को कंसीडर करता है, ठीक है, एंट्री पॉइंट। लेकिन उनका क्वेश्चन ये है कि क्या हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ स्ट्रिंग? अगर यूज़ कर सकते हैं तो क्यों, अगर नहीं यूज़ कर सकते हैं तो why? That is the main question, right. J V M समझता है नहीं समझता ये क्वेश्चन का आंसर नहीं है, क्योंकि उनको प्रैक्टिकली प्रूव करो कि क्यों नहीं समझ समझता है ऑन why. तो that is the main question. तो चलिए गाइस इसको प्रैक्टिकली मैं प्रूव करने की कोशिश करता हूँ, तभी आप लोग यकीन करोगे मुझ पर, अदरवाइज मैं तो ऐसे मैं भी आपकी तरह बोल दूंगा या जेवीएम समझता है इस एंट्री पॉइंट को, इसीलिए हम लोग, राइट, ओके फाइन। तो सबसे पहले मैं इसको कमेंट करते कर देता हूँ, इसी क्लास के अंदर बना के दिखा देता हूँ। Let's say ये मेन क्लास है जिसके अंदर एक main method है और वही सेम चीज़ है। ओके, मान लो गाइस मेरे पास एक क्लास है, क्लास let's say कि एम एस जी है, ठीक है, इमेजिन करते हैं। एंड यहाँ पे let's say कि पब, ठीक है, पब्लिक वॉइड सो एक मेथड है, राइट। ये मैंने कॉपी कर लेना है एंड ये पेस्ट कर देना है, राइट। और इसके अंदर सिस आउट है, सिंपल सा, I am in I am object let's say, ठीक है। और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट का मेथड पैरामीटर ले लेते हैं, let's say कि we, and same cheese copy and paste and यहाँ पे क्या कर देते हैं स्ट्रिंग, राइट। गाइस इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा तब आपको इसका आंसर खुद ही मिल जाएगा, राइट। ओके, बहुत ही सिंपल है, राइट। अब गाइस मान लो कि मैं यहाँ पे एक लाइन में कर देता हूँ डायरेक्टली न्यू, ओके चलो पूरी दो लाइन ही लिख देते हैं, right. M S G O B J equal new M S G. इसका गाइस आंसर काफ़ी एक्सपीरियंस लोग भी नहीं कर पाते कभी कभी, क्योंकि बात सिर्फ आंसर करना नहीं है, मुझे एक्सप्लेनेशन भी चाहिए, तो उस केस में बहुत लोग फंस जाते हैं, right. O B J and so. तो गाइस यहाँ पे एक चीज़ देखना बहुत ही ध्यान से, यहाँ पे देखो जब मैंने डॉट करके किया सो, तो यहाँ पे दो मेथड आ रहे हैं क्योंकि ओवरलोडेड है, राइट। सो लेकिन मैं ऑब्जेक्ट वाले को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, इस वाले को, ना कि स्ट्रिंग वाले को। और यहाँ से मैंने पास कर दिया let's say hi, right. Okay, यहाँ पे ये एरर क्यों दे रहा है, वन सेकेंड, अच्छा यहाँ पे मैसेज है, राइट, ठीक है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। अब गाइस क्वेश्चन का आंसर आपको ये करना है कि इनमें से कौन सा वाला चलेगा, सो ये या फिर ये।
ऑफ कोर्स कुछ लोगों को पता होगा तो बहुत ईजिली आंसर कर देंगे, जबकि मैंने ऑब्जेक्ट पैरामीटर वाले को कॉल किया, मतलब कि इस वाले को कॉल किया, फिर भी आउटपुट में क्या आएगा, I am string, you can see here, right. अब गाइस क्वेश्चन ये है वाई, अभी इसको आंसर मैं देता हूँ। तो गाइस चलिए थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करते हैं। मान लो कि यहाँ पे इंटीजर है, राइट। अब गाइस यहाँ पे भी लेट से कि यही मैं कॉपी की पेस्ट कर देता हूँ, राइट। अब गाइस मेरा क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे वन टू थ्री कर दिया, लेट से इमेजिन करो। अब गाइस देखो ऑब्जेक्ट जो है स्ट्रिंग को भी होल्ड कर सकता था, अभी ये वन टू थ्री ये ऑब्जेक्ट होल्ड कर सकता है, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पे वैल्यू क्या डाली, वन टू थ्री। लेकिन अब गाइस यहाँ पे अगर मैं रन करता हूँ तो गाइस आउटपुट क्या देखने को मिलता है, ओके, सेव नहीं किया इस वजह से यहाँ पे I am object आ रहा है, you can see here, यहाँ पे स्टार है। जस्ट मिनट, इसको पहले सेव करता हूँ then run करता हूँ तो I am integer मिलेगा आपको आउटपुट में, राइट। तो don't be confuse कि I am object आ गया, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, इंटीजर चला। लेकिन गाइस चलिए थोड़ा सा और चेंज करता हूँ, मान लो इंट कर दिया। अब गाइस क्वेश्चन का आंसर आपको करना है कि इस बार क्या आउटपुट में आएगा। ओके, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, let's say कि अब I am integer आएगा या फिर I am int आएगा या फिर I am object आएगा। सोचिए गाइस, बहुत ही सिंपल है। इस बार आंसर आएगा ये वाला थर्ड, I am int. क्यों? बहुत ही बेसिक रीजन है गाइस, इसलिए क्योंकि सबसे पहले वो ढूंढता है कि उसका अप्रोप्रिएट मतलब उसका बेस्ट मैचेस कौन सा है, उसका बेस्ट मैच जो हो रहा है वो इससे हो रहा है। अगर बेस्ट मैच नहीं मिलता है तो वो अपर लेवल पे जाता है कि हाँ उससे रिलेटेड कोई है। अगर ये भी नहीं मिलता है तब वो जाता है डबल फ्लोट, फ्लोटिंग टाइप में जाता है, फ्लोटिंग टाइप में जाता है। Let's say कि इंट भी नहीं मिला, इंटीजर रैपर क्लास भी नहीं मिली, then वो जाएगा फ्लोटिंग पॉइंट वाले सिनेरियो में। अब फ्लोटिंग पॉइंट के सिनेरियो में रैपर क्लास भी आ सकती हैं आपकी, या फिर प्रिमिटिव डेटा टाइप्स भी आ सकते हैं, डबल फ्लोट, राइट। तो गाइस वो बेस्ट मैचेस ढूंढता है। जब बेस्ट मैच नहीं मिलता है तब वो ऑब्जेक्ट के पास जाता है। Let's say कि यहाँ पे let's say कि मैं स्ट्रिंग कर देता हूँ, तो यहाँ पे इसको कुछ भी नहीं मिल रहा है यार। अब ये है इंट, ठीक है, इमेजिन करो। अच्छा यहाँ पे let's say कि अच्छा एक चीज़ और सोचो, यहाँ पे एक चीज़ और मैं दिखाता हूँ। अब मैं let's say कि यहाँ डबल कर देता हूँ, ठीक है। अब इसका बेस्ट मैच क्या है, इसका कोई मैच है ही नहीं, क्योंकि इन टाइप का कोई है ना, ये इंट कंटेन कर रहा है ना ये इंट कंटेन कर रहा है, ये भी ऑब्जेक्ट है, ये स्ट्रिंग है, ये डबल है, ठीक है। अब क्या होगा गाइस कि अगेन यही वाला चलेगा। क्यों चलेगा, उसका रीज़न बहुत ही सिंपल है कि उसको बेस्ट मैच नहीं मिला तो वो उसके अपर लेवल वाले पे जाएगा, जो कि आप नैरोइंग और वाइडनिंग का कॉन्सेप्ट जानते होगे। तो गाइस उसी तरह से जब मैं इसको रिमूव करता हूँ, जैसे कि मैंने ये रन कराया था, I am double आया था, राइट। जब मैं इसको रिमूव करता हूँ तो जब मैं यहाँ पे स्ट्रिंग, अभी देखो अब ये वन टू थ्री है, ये इंटीजर है, राइट। तो इंटीजर का तो मैच होगा नहीं, तो अब ये ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। इसलिए इस बार क्या होगा कि ऑब्जेक्ट आएगा, I am object, right. लेकिन जब यहाँ पे स्ट्रिंग करते हैं तो स्ट्रिंग को तो ऐसा नहीं है कि ये नहीं होल्ड कर सकता, बिल्कुल ऑब्जेक्ट होल्ड कर सकता है, लेकिन ये वाला इसलिए चलता है क्योंकि हमेशा वो बेस्ट मैच अपना सुटेबल मैच को ढूंढता है, फाइंड आउट करता है। जब बेस्ट सुटेबल मैच अवेलेबल है तो फिर हम ऑब्जेक्ट के साथ क्यों जाएं यार, सिंपल सा आंसर है गाइस। उसी तरह से जब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि जो आप you know one second मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने सेव कर लिया, ठीक है, सी एम डी पे आते हैं, ठीक है, सी डी डेस्कटॉप पे I think, right, desktop, ठीक है, और यहाँ पे java and test dot java and मैंने रन किया guys, you can see here कोई एरर नहीं है, ऑब्जेक्ट के साथ चल रहा है। लेकिन जैसे मैंने किया जावा टेस्ट, ठीक है, तो you can see here यहाँ पे एरर मिल जाती। क्यों एरर मिल जाती? क्योंकि देखो यार सिंपल सी बात है कि वो उसका बेस्ट मैच नहीं है। अब गाइस यहाँ पे ये चीज़ समझो कि मैं जब यहाँ पे स्ट्रिंग कर देता हूँ, ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है उसका रीज़न मैं बताना चाहूँगा गाइस, बहुत ही सिंपल है। देखो यहाँ से जो कुछ भेजते हो, राइट, जो कुछ भेजते हो, ठीक है, जो कुछ, वो सब कुछ आपका क्या है, सब कुछ आपका इंटीजर जाता है। लेट से यहाँ पे वन टू थ्री फोर या फिर यहाँ पे लेट से कुछ भी भेज रहे हो, वो सब कुछ इंटीजर है अल्टीमेटली, ठीक, सॉरी स्ट्रिंग है अल्टीमेटली। यहाँ पे ऐसा तो नहीं है कि यार तुम ऑब्जेक्ट मतलब यहाँ पे फिर न्यू पर्सन भी क्रिएट करके भेज दो, ऐसा हो सकता है? ऑब्जेक्ट मतलब कुछ भी कंटेन कर सकता है ना, ऑब्जेक्ट की कोई लिमिट नहीं, ऑब्जेक्ट पर्सन को भी होल्ड कर सकता है, एम्प्लॉय को भी होल्ड कर सकता है, लेकिन यहाँ पे क्या ऐसा ऑब्जेक्ट भेज पाओगे यार? भेज ही नहीं पाओगे। इसीलिए यहाँ पे जो वैल्यू जाती है वो सिंगल लिटरल वैल्यूज भेजी जाती है, और वो लिटरल वैल्यूज को बाय डिफॉल्ट स्ट्रिंग कंटेन करेगा, चाहे फिर वो नंबर के फॉर्म में भेजो या फिर आ, किसी भी करेक्टर के फॉर्म में भेजो, वो हमेशा स्ट्रिंग के फॉर्म में you know accept करेगा। तो अप्रोप्रिएट जो बेस्ट मैच है वो स्ट्रिंग है, ना कि ऑब्जेक्ट। इसलिए ऑब्जेक्ट यहाँ पे पुट नहीं कर सकते हैं, जैसे कि मैंने इस एग्जांपल में कई तरह से वेरिएशन करके दिखाया है। आ उम्मीद करता हूँ गाइस आपको ये बेसिक आइडिया लग चुका होगा कि अभी main method ऑब्जेक्ट क्यों कंटेन नहीं कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ स्ट्रिंग एरे का पैरामीटर ही कंटेन करता है। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। If you like it then give us thumbs up and please do subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.